नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण आंदोलन खत्म हो गया है। शिंदे सरकार ने आंदोलनकारियों की सभी मांगे मान ली है। सीएम एकनाथ शिंदे ने मराठा आरक्षण आंदोलन के नेता मनोज जरांगे से नवी मुंबई में मुलाकात की। उन्होंने जरांगे को जूस पिलाकर उनका अनशन खत्म करवाया और अध्यादेश की कॉपी सौंपी। आंदोलन खत्म करने के बाद जरांगे ने कहा, हम चार महीने से मराठा आरक्षण के लिए संघर्ष कर रहे थे। मराठा आरक्षण के लिए करीब 350 युवाओं ने आत्महत्या की। आज उनका सपना साकार हुआ। अब सरकार पर आरक्षण लागू करने की जिम्मेदारी है। अगर इस बार धोखा हुआ तो मैं मुंबई के आज़ाद मैदान आ जाऊंगा। इससे पहले जरांगे ने शिंदे सरकार को सुबह 11 बजे तक का अल्टीमेटम दिया था। उन्होंने कहा था, अगर 11 बजे तक आरक्षण का अध्यादेश जारी नहीं किया गया तो वे 12 बजे मुंबई के आज़ाद मैदान पहुंचकर आंदोलन करेंगे। इसके बाद शिंदे सरकार ने देर रात अध्यादेश का ड्राफ्ट जरांगे के पास भेजा। इसमें जरांगे की मांगों का जिक्र था। मनोज जरांगे ने देर रात आंदोलन खत्म करने की जानकारी दी। उन्होंने कहा, सीएम एकनाथ शिंदे ने अच्छा काम किया है, हमारी अपील मान ली है, हमारा विरोध अब खत्म हुआ। मनोज ने मराठा आरक्षण की मांग को लेकर 20 जनवरी को जालना से मुंबई तक के लिए पदयात्रा शुरू की थी। 26 जनवरी को जरांगे और लाखों की संख्या में उनके समर्थक नवी मुंबई के वाशी पहुंचे। जरांगे ने मुंबई के आज़ाद मैदान में भूख हड़ताल करने की चेतावनी दी थी। इस बीच महाराष्ट्र सरकार के अधिकारियों की टीम रात करीब 10 बजे वाशी पहुंची और जरांगे से मुलाकात की। उन्होंने सीएम एकनाथ शिंदे से जरांगे की फोन पर बातचीत कराई। इसके बाद जरांगे ने कहा कि राज्य सरकार ने उन्हें कुछ जरूरी दस्तावेज सौंपे हैं। मराठा आरक्षण पर महाराष्ट्र सरकार के फैसले के उलट मंत्री छगन भुजबल ने इसका विरोध किया है। उन्होंने कहा, ऐसा लगता है कि मराठा समुदाय जीत गया है, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता। भीड़ के लिए नियम कायदे नहीं बदले जा सकते। मुख्यमंत्री ने फिलहाल अधिसूचना जारी कर दी है, यह बाद में कानून बनेगा। इससे पहले 16 फरवरी तक आपत्तियां मांगी गई हैं। महाराष्ट्र के ओबीसी और अन्य समुदाय के सभी शिक्षित लोगों से अपील करी है कि वे लाखों की संख्या में इस फैसले के खिलाफ आपत्तियां भेजें, ताकि सरकार को पता चले कि इसका दूसरा पक्ष भी है। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।